अरे, हंस को तीर लगा है, यह घायल हो गया है। सिद्धार्थ, इस हंस को मैंने तीर मारा है, ये मेरा है। मैंने इसे बचाया है, यह मेरा है। चलो, महाराज ही इसका फैसला करेंगे। देवदत्त ने हंस को तीर मारा, इसीलिए वह इसे अपना कह रहा है। सिद्धार्थ ने इसे बचाया, इसलिए वह हंस को अपना कह रहा है।
महाराज, हंस को बीच में छोड़ दीजिए, यह जिसके पास जाए उसी का माना जाए।
हाँ, यह ठीक है। हंस सिद्धार्थ के पास चला जाता है। यह हंस सिद्धार्थ का है। देवदत्त, मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है।
जो किसी की जान बचाता है वह महान होता है। बच्चों, कहानी में बोली गई हर बात ठीक से समझ आ रही है ना? इसका कारण है शब्दों के समूह का सही क्रम में होना। शब्दों का वह व्यवस्थित समूह जो एक निश्चित अर्थ देता है, वाक्य कहलाता है। वाक्य में शब्दों का एक निश्चित क्रम होता है। वाक्य में पहले कर्ता, फिर कर्म और उसके बाद क्रिया आती है, जैसे बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं। कर्ता, कर्म, क्रिया। वाक्य के अंग। वाक्य के दो मुख्य अंग होते हैं। पहला उद्देश्य, दूसरा विधेय। उद्देश्य। वाक्य में जिसके विषय में कुछ कहा जाए उसे उद्देश्य कहते हैं। जैसे सुमित कक्षा में प्रथम आया है। यहाँ सुमित उद्देश्य है क्योंकि उसके विषय में ही बात की जा रही है। वही वाक्य की क्रिया का कर्ता है। विधेय। वाक्य में उद्देश्य के विषय में जो कुछ कहा जाए उसे विधेय कहते हैं। जैसे सुमित कक्षा में प्रथम आया है। यहाँ सुमित के विषय में बताया गया है कि वह कक्षा में प्रथम आया है, अतः यह विधेय है। विधेय के अंतर्गत मुख्यतः क्रिया, कर्म आदि का विस्तार आता है। कुछ अन्य उदाहरण। वाक्य। गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना की। उद्देश्य, गोस्वामी तुलसीदास ने। विधेय, रामचरितमानस की रचना की। वाक्य, घोड़ा दौड़ रहा है। उद्देश्य, घोड़ा। विधेय, दौड़ रहा है। वाक्य, नाई बाल काटता है। उद्देश्य, नाई। विधेय, बाल काटता है। वाक्य, लड़के फुटबॉल खेल रहे थे। उद्देश्य, लड़के। विधेय, फुटबॉल खेल रहे थे।
वाक्य के भेद। वाक्यों के इन दो आधारों पर अनेक भेद होते हैं, रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर। रचना के आधार पर वाक्य भेद। रचना के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्रित वाक्य। सरल वाक्य। जिस वाक्य में एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय होता है, वह सरल वाक्य कहलाता है, जैसे शिवम पूजा कर रहा है, राजीव रोज व्यायाम करता है, मोर जंगल में नाचने लगा। संयुक्त वाक्य। संयुक्त का अर्थ होता है जुड़ा हुआ। जब कोई वाक्य दो वाक्यों को योजक या समुच्चय बोधकों की सहायता से जोड़कर बनाया जाता है, तब वह वाक्य संयुक्त वाक्य कहलाता है। संयुक्त वाक्य में दोनों वाक्य अपना स्वतंत्र महत्व रखते हैं, जैसे हम साइकिल से जाएं या पैदल चलें, रानी बाजार गई है और मिंटू घर पर सो रहा है, मेरे सहपाठी नेक और ईमानदार हैं। मिश्रित वाक्य। मिश्रित का अर्थ होता है मिला-जुला। ऐसा प्रधान वाक्य जिसमें एक या एक से अधिक आश्रित उपवाक्य जुड़े हों, मिश्रित वाक्य कहलाता है। जैसे सागर ने कहा कि मैं आज विद्यालय नहीं जाऊंगा, मेरी फ्रॉक वह है जो नीले रंग की है। यदि पिताजी की बात मान ली होती तो ये दशा न होती। अर्थ के आधार पर वाक्य भेद। अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं। विधानवाचक वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, निषेधवाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, संदेहवाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य, विस्मयादिबोधक वाक्य। विधानवाचक वाक्य। इन वाक्यों में किसी प्राणी, वस्तु या स्थान की सामान्य स्थिति का उल्लेख होता है, जैसे गंगा हिमालय से निकलती है, विद्यालय रविवार को बंद होता है। प्रश्नवाचक वाक्य। इन वाक्यों में कोई प्रश्न पूछा जाता है, जैसे आपके पिताजी क्या करते हैं, मीना कानपुर क्यों गई है। आज्ञावाचक वाक्य। इन वाक्यों में किसी को कोई आज्ञा या निर्देश दिया जाता है, जैसे घर से बाहर जाकर खेलो, बाजार से कुछ सब्जी ले आओ। निषेधवाचक वाक्य। इन वाक्यों में क्रिया के नहीं होने की बात कही जाती है, जैसे अनुराधा ससुराल नहीं जाएगी, आज सुबह से बिजली नहीं आई। इच्छावाचक वाक्य। इन वाक्यों में कोई इच्छा, आशीर्वाद या मनोकामना व्यक्त की जाती है, जैसे आपकी यात्रा मंगलमय हो।
मैं एक बार भारत भ्रमण करना चाहता हूँ। संदेहवाचक वाक्य। इन वाक्यों में कार्यों के होने या न होने के विषय में कोई शंका व्यक्त की जाती है, जैसे आज वर्षा हो सकती है, शायद आपकी तबीयत खराब है। संकेतवाचक वाक्य। इन वाक्यों में कार्यों की सफलता या असफलता का संकेत होता है, जैसे आपने मेहनत की और प्रथम स्थान पाया, यदि वर्षा न होती तो बाढ़ भी न आती। विस्मयादिवाचक वाक्य। इन वाक्यों में हर्ष, दुख, पीड़ा, शोक, प्रसन्नता आदि के भाव व्यक्त किए जाते हैं, जैसे ओह कितनी गर्मी है, शाबाश, क्या मुकाबला किया। हमने सीखा शब्दों का सार्थक और व्यवस्थित समूह वाक्य कहलाता है। वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश्य और विधेय। जिसके बारे में वाक्य में बात की जाए वह उद्देश्य होता है। उद्देश्य के विषय में जो कुछ कहा जाता है वह विधेय होता है। वाक्य भेद के दो प्रमुख आधार होते हैं, रचना का आधार और अर्थ का आधार। रचना के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, सरल, संयुक्त एवं मिश्रित। अर्थ के आधार पर वाक्य आठ प्रकार के होते हैं, विधानवाचक।